शराबबंदी के बाद अब बिहार में नहीं मिलेगा पान मसाला, नीतीश सरकार ने लगा दिया है इस पर पूर्ण प्रतिबंध। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इसी खबर के बारे में बताएंगे, तो इस खबर को देखने के लिए आप वीडियो के साथ बने रहिए। बिहार में अब पान मसाला खाने वाले लोगों के लिए बुरी खबर आ गई है। हर तरह के पान मसाला पर राज्य सरकार ने पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। फिलहाल यह प्रतिबंध बारह महीने के लिए लगाया गया है। आपको बता दें कि इस तरह पान मसाला पर प्रतिबंध लगाने वाला बिहार देश का दूसरा राज्य बन गया है। विगत पाँच जुलाई दो हज़ार उन्नीस को मुख्य सचिव की अध्यक्षता में आहूत उच्च स्तरीय बैठक में दिए गए निर्देश के आलोक में खाद्य संरक्षा आयुक्त ने राज्य के विभिन्न ब्रांड के पान मसाला पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह प्रतिबंध विभिन्न जिलों से प्राप्त पान मसाला के नमूनों के जांच में मैग्नीशियम कार्बोनेट की मात्रा पाए जाने के कारण लगाई गई है। विदित हो कि मैग्नीशियम कार्बोनेट से हृदय की बीमारी सहित विभिन्न प्रकार की बीमारियां होती हैं। पान मसाला के लिए फूड सेफ्टी एक्ट दो हज़ार छह में दिए गए मानक के मुताबिक मैग्नीशियम कार्बोनेट को मिलाया जाना प्रतिबंधित है। अतः जन स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए यह प्रतिबंध फिलहाल एक वर्ष के लिए लगाया गया है। कुछ अन्य ब्रांडों का नमूना जांच के लिए भेजा गया है, जिसका रिपोर्ट आने पर उस पर भी कार्रवाई की जाएगी। इस तरह पान मसाला पर प्रतिबंध लगाने वाला बिहार देश का दूसरा राज्य बन गया है। तो दोस्तों नीतीश सरकार के इस फैसले के बारे में आपकी क्या राय है? आप इस फैसले से कितने खुश हैं? आप कमेंट बॉक्स में हमें ये बताइए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए और इस खबर को सोशल मीडिया पर शेयर करें ताकि और भी लोग इसके बारे में जान सकें।